एक बार गोतम बुद्ध का एक अनुयाई जो की सालों से गोतम बुद्ध के आस्रम में आ रहा था बहन के प्रबचन सुनता आस्रम में ध्यान आदी करता और फिर चला जाता लेकिन अचानक उस दिनों से उसने आस्रम में आना ही बंद कर दिया था यह बात गोतम बुद्ध गाउं से भिक्षा लेकर वापस लोट रहे थे तो रास्ते में उस अनुयाई का घर भी पड़ा बुद्ध उसके घर के अंदर चले गए अंदर जाकर देखा तो बह इंसान आंगन में बैठ कर कुछ काम कर रहा था बुद्ध को देखते ही बह जल्दी से हाथ जोड़कर उनक अनुयाई से पूछा तुम्हारे घर परिवार में सब कुछ ठीक तो है ना अनुयाई बोला हाँ बनते सब ठीक है बुद्ध ने पूछा फिर तुमने आजकल आस्रम में आना क्यों छोड़ दिया यह सुन वे अनुयाई थोड़ा सा सर्मिंदा होने लगा फिर बोला अब म अनुयाई ने कहा मेरे बस्तर बहुती पुराने हो चुकी है वे कई जगे से फट गए है उनमें छेद निकलाए है अब वो बिलकुल भी पहनने लाइक रही ही नहीं बुद्ध ने अनुयाई के बस्तर देखे वे सच में बहुती बुरी हालत में थे जगे जगे से घिश च खड़े हुए और मुस्कुराते हुए अनुयाई के कंदे पर हात रख कर बोले चिंता मत करो सब ठीक हो जाएगा साम के समय जब आस्रम से सभी अनुयाई बुद्ध के प्रवचन सुन घर बापस जा रहे थे तो बुद्ध ने अपने धनबान अनुयाई को रुकने के का बजन देकर बहां से चला जाता है अगले दिन सुबा बहामीर अनुयाई उस गरीब अनुयाई के परिबार के हर एक सदस्य के लिए दो दो जोड़ी कपड़े एक पोटली में बंदभा कर अपने नोकर के हातों भिजबा देता है जिसे देखकर उस गरीब अनुयाई का पूरा परिबार बहुत ही खुश होता है अगले दिन जब दह गरीब अनुयाई दुबार से बुद्ध के आश्रम उनके प्रवचन सुनने आता है तो अंत्य में जाते समय बुद्ध उस अनुयाई को रोक कर पूशते हैं क्या तुम अब अपने नए बस्त्रों में आराम स कुछ नहीं चाहिए बुद्ध ने आगे पूचा अब जबकि तुम नए बस्त प्राप्त हो चुके हैं तो तुम ने अपने पुराने वस्त्रों का क्या किया अनुयाई ने कहा हमारा परिवार आप से उन्हें विस्तर में बिच्छाने और ओढ़ने के काम मिलेगा अब हम ओढ़ने की तरह उप्योग मिलेंगे बुद्ध ने कहा तो तुमने अपने पुरानी ओढ़नी का क्या किया अनुयाई ने कहा बुद्ध मैंने उसे अपने घर की खिड़कियों में परदे की तरह लगा दिया है बुद्ध ने कहा तो क्या तुमने अपने पुराने परदे अनुयाई बोला नहीं बंते अब मैं उन्हें परदों के छोटे छोटे टुकडे करके उनका उपयोग रसोई में गरम बर्तनों को उतारने और पकड़ने के लिए कर रहा हूं। बुद्ध ने पूछा तो फिर तुमने रसोई के पुराने कपड़ों का क्या किया। अनुयाई ने कहा अब मैं उनका उपयोग घर में पोछा लगाने के लिए करूँगा। बुद्ध ने कहा तो फिर तुम्हारे पुराने पोछे का क्या हुआ। अनुयाई ने कहा बुद्ध वो पुराना पोछा इतना तार-तार हो चुका था कि अब उसका कुछ भी नहीं किया जा सकता था। इसलिए मैंने उस फोछे से एक-एक धागा अलग करके दिये के लिए बातिया बना ली। उन्हीं में से कुछ बातियां मैंने आस्रम में दान कर दी हैं जो आज राज से आपके कक्ष में प्रकासित होंगी। यह सुन बुद्ध अनुयाई से संतुष्ट हो गए। बेस बात से बहुत खुश थे कि उनका शिश्य बस्तुओं को बरबाद नहीं करता बलकि उनका सही से उपयोग करना जानता है। गोतम बुद्ध हमेशा अपने सिस्यों को बहुती कम चीजों के साथ जीवन निर्भा करने के शिक्षा देते थे। साथ ही उनका ये भी मानना था कि यदि हमारे पास कुछ भी हमारी जरुष से अधिक है तो हमें उसे दूसरे जरुतमन्द लोगों को दान कर देना काश हमारी आज की जनरेशन भी बुद्ध का ये संदेश समझ पाए। आज लगवक हर इंसान अपनी जरुष से अधिक चीजे खरीद रहा है केबन लोगों को देखा देखी में और दूसरों को शौफ करने के चक्कर में। आज कल पुरानी चीजों को रियूज करना तो द बहुती जल चीजों का फैशन खतम हो जाता है और दूसरी नई प्रकार की बस्तू चलन में आ जाती है। आज कल जब हम कोई फोन या एलेक्ट्रिक प्रोडक्ट लेते हैं तो उनमें कितने तरह के फंक्शन की जाच करते हैं। लेकिन एक सर्वे के अनुसार एक इंसान यह तो है मानम निर्वित चीजों की बात लेकिन समझदारी से यूज करने की सबसे ज़्यादा जरूरत हमारे प्राकर्तिक संसाधनों जैसे पेट्रोलियम, नैचरल गैस और कुछ बहुती महत्पूर्ण चीजे जैसे पानी, पेड, हवा को है। आज जब प्राकर्तिक संस अमीद है आपको आज की इस वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज इस वीडियो को जाद से जादा लाइक और शेयर करें। साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल